Hello children, today we will learn about the noun. हम किसी का नाम बोलते हैं, किसी जगा का नाम बोलते हैं, किसी नदियों के नाम बोलते हैं, पहाड़ों के नाम बोलते हैं, और किसी वर्ल्ड में कोई भी जगा है, स्थान है, पूरी दुनिया में उनके नाम बोलते हैं, और अपनी भावनाओं को कैसे वेक्त करते हैं, भाव नाउन बोलते हैं ठीक है तो अब नाउन की जो definition है वो है नाउन is a name which refers to a person, object, living or non-living or feeling नाउन नाम है किसी पर्सन का पर्सन व्यक्ति कोई भी व्यक्ति हो ठीक है व्यक्ति का object object मने किसी वस्तु कोई भी वस्तु वो चाहे living हो और non-living living भी हो सकती है जीवित और नर्जीव और feeling ठीक है और जैसे इसके examples हम देखते हैं रोहित नाम है आदमी का man है आदमी, mouse, चुहा है, table है, lily, pool का नाम है, rain, वर्षा है, joy, खुशी, etc ऐसे जो नाम आएंगे वो सब किसमें आते हैं noun में तो हम noun की definition को इस तरह से भी पढ़ सकते हैं A noun is the name of a person, place, or thing A noun is the name of a person, place, or thing ऐसे भी हम देखते हैं तो यह हो गई इसकी definition A noun is the name which refers to a person, object, living, or non-living, or feeling A noun is the name of a person, place, or thing Now we will read about types of nouns संघ्या के प्रकार कितने होते हैं Noun can be classified into two kinds Two kinds होते हैं संघ्या को हम दो प्रकार से बरगिकरत कर सकते हैं एक है countable noun जिनको की हम गिन सकते हैं Countable मने गिनी जा सकने वाली संघ्या और दूसरा होता है uncountable noun जिसको हम नहीं गिन सकते अब वो क्या आते हैं वो हम आगे देखेंगे Countable noun में जैसे आता है mouse, चूहा कितने सारे भी चूहे हैं तो अनुमान लगाया जा सकता है ये इतने हैं और कुछ कम हैं उनको तो गिना जा सकता है जादा हैं तो उनको अनुमान लगाया सकता है fool, lilik है उसको गिन सकते हैं man, आदमी है उनको गिन सकते हैं जिनको हम गिन सकते हैं उनको हम बोलेंगे countable noun और uncountable noun वो होंगी जिनको हम नहीं गिन सकते हैं उनमें क्या आएगा जैसे वर्षा हो रही है वर्षा कितनी हो रही है, है ना, तो रेन है, जॉय है, खुशी है, कितनी, उसकी मात्रा हम नहीं गिन सकते हैं, तो उसको हम बोलेंगे uncountable noun, ऐसी कई और शब्द भी हैं, जो uncountable noun में आएंगे, तो an uncountable noun is often used as a countable noun, कभी-कभी जो uncountable noun है, वो countable noun की तरह भी उस होता है, जिसको हम गिन नहीं सकते हैं, उसको भी हम गिन सकते हैं, अब कैसे गिन सकते हैं, देखो, जैसे tea है, चाय, हमने बोला चाय, चाय को हम नहीं गिन सकते हैं, यह uncountable होगी, लेकिन अगर हम बोलेंगे two teas, दो चाय, दो कप चाय, two teas का मतलब होता है, दो कप चाय, तो यह क्या हो इस तरीके से countable भी हो सकता है, जो चीज uncountable है, जिसे water, पानी, पानी को हम नहीं गिन सकते, तो uncountable हो गया, लेकिन two glass water अगर हम बोलेंगे, तो वो क्या हो गया, दो गिलास पानी क्या हो गया, countable, nouns are written in plural form, but are always taken as singular, कुछ nouns को हम plural form में लिखते हैं, बहुआ चन रूप में लिखते हैं, लेकिन वो हमेशा singular लिए जाते हैं, जैसे हम कहते हैं, give me the pliers, pliers बोलते हैं न, प्लायर जानते हो, प्लायर, तो उसको हम प्लायर ही बोलेंगे, लेकिन वो हम है वो एक ही चीज, we can get the latest news from the internet, internet के द्वारा हम अभी की ताजा खबर ले सकते हैं, तो news बोलेंगे, news ही होता है, तो ये चीजें कुछ ऐसी चीजें हैं, जिनको हम singular form में ही लेते हैं, अब हमारा ये आग्याट, ये तो हमने पढ़ा types of noun, अब हम पढ़ेंगे kinds of noun, noun कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले होता है proper noun, वेक्ति वाचक संग्या, अब जो noun हमने इते सारे noun हम बोलते हैं, उसको हमने classify, मतलब बाढ़ दिया है, भागों में बाढ़ दिया है, तो पहला proper noun है, किसी एक विशेश वेक्ती, किसी विशेश वेक्ती, वस विशेश वस्तू, कोई भी विशेश वस्तू हो, विशेश स्थान, किसी विशेश स्थान के बारे में, जगा के बारे में के नाम को proper noun कहते हैं, ठीक है, जैसे सीता है, विशेश वेक्ती है, कोई लड़की है, सीता एक अच्छी लड़की है, हम सीता के लिए बात कर रहे है हम उसको जानते हैं, तो वो प्रॉपर नाउन में आ गया, कैलकटा is a big city, city है कैलकटा, लेकिन विशेश रूप से हम किसकी बात कर रहे हैं, कैलकटा की, तो ये प्रॉपर नाउन में आ गया, रामायन, तो रामायन is a holy book, holy books कितनी सारी होती हैं, धार्मिक पुस्तक, बहुत सार होती हैं लेकिन हम अभी किसके बारे में particular बात कर रहे हैं, धार्मायन, तो हम जब particular विशेश रूप से किसी व्यक्ती स्थान के बारे में या वस्तु के बारे में बात करें, तो उसको हम बोलेंगे proper noun व्यक्तिवाचक संग्या, ठीक है, अब हम देखो, दूसरा में आते हैं जाती वाचक संग्या ठीक है, जाती वाचक संग्या में क्या आता है, common noun इसको हम English में बोलते हैं common noun, इससे किसी विशेश व्यक्ति वस्तू, तथा स्थान का ज्यान नहीं होता, जैसे proper noun में हुआ था, बलकि यह एक ही जाती के सब व्यक्तियों को वो एक ही व्यक्ति में था इसमें सब व्यक्ति है, देखो सब व्यक्तियों, वस्तूओं तथा स्थानों का बोत कराता है, ठीक है उसे हम कहेंगे common noun जो commonly used होगा, जैसे book है, अब यहाँ पर हमने रामायन पढ़ा था पहले तो book कौन सी है वो, particular होगी, अगर आमायन बोलेंगे अगर book बोलेंगे तो कोई भी book तो उसको हम common noun में बोलेंगे boy, कोई भी लड़का village, गाउं, हम particular village का नाम नहीं बोल रहे हैं अगर particular नाम बोल रहे होते तो proper noun हो जाता, यहां village है तो common noun, sister यह भी common noun आएगा, आधी यह है, जैसे I live in a town, the pen is on the table the boy is reading a book in a town, कोई भी शहर में pen, क्या कोई भी pen हो सकता है boy, कोई भी लड़का, ठीक है तो यह सब जो आते हैं, यह होगे common noun में, अब आएगा third जो होता है, collective noun क्या आता है collective noun, इसको हिंदी में बोलते हैं, समुह वाचक संग्या collective noun को क्या बोलेंगे, समुह वाचक संग्या, इससे एक ही प्रकार की वस्तों के समुह का बोध होता है समुह में जब हम बात कर रहे हैं तो वह collective noun में आएगा, जैसे सीता reads in my class है ना, तो class जो एक समुह है, मतब यह इसमें ऐसे बाढ़ाएंगे, जो समुह को ही दश आते हैं उसमें एक वेक्ती, दो वेक्ती से नहीं चलेगा वो समुह होना चाहिए class में क्या, class में एक ही बच्चा होता है, class में 10 बच्चे, 5 बच्चे 100 बच्चे, 200 बच्चे 1000 बच्चे, कितने भी बच्चे हो सकते हैं तो class एक समुह है, तो सीता reads in my class सीता मेरी class में पढ़ती है we should salute all the person of army, army क्या है, army में कोई भी, army एक समुह का नाम है, आर्मी में हम एक वेक्ती को नहीं सोच रहे हैं, किसी particular वेक्ती को नहीं जान रहे हैं उसको समुह को हम जान रहे हैं तो ये we should salute all the person of army ये भी हमारे किस में आजाएगा collective noun में राजू is in my team टीम भी कैसे बनती है, समुह से ही बनती है कोई भी टीम बनेगी तो उसको भी हम क्या बोलेंगे, collective noun अगला आता है material noun material noun होता है पदार्थ वाजक संक्या है ना, जो material बन से बने है इससे ऐसे धातू या पदार्थ का ग्यान होता है जिससे की अन्यवस्थ में बनती है gold, silver wood है ना, सोना, चांदी लकडी, लोहा iron तो अन्यवस्थ में बनती है अब इनसे कई चीज़े बनती है तुम्हें जानते हो gold से क्या बनता है सोने से क्या बनता है silver से क्या बनता है है ना, चांदी से, तो यह सब चीज़ें आएंगी gold, iron, silver, rice stone, etc. यह सब आता है material noun में silver is white जैसे हमने यहाँ पर बोला silver क्या है सफेध है the ring is made of gold अंगुठी बनी है किसकी सोने की this table is made of plastic यह table किसका बना हुआ है plastic का तो यह plastic, gold और silver यह क्या है material noun क्या है material noun फोर्थ हो गया, अब फिफ्थ आता है हमारा abstract noun क्या आता है abstract noun भाव वाचक संग्या इससे किसी गुण, दशा, अथ्वा, कार्य का बोध होता है abstract noun में जैसे beauty सुंदर्य इसमें हमारे किसी के गुण का बोध हो रहा है youth दशा का बोध हो रहा है जवानी honesty honesty इमानदारी गुण का बोध हो रहा है childhood अवस्था का childhood लोट बच्पन जो है तो ये किस में आएंगे हमारे abstract noun भाव वाचक संग्या ठीक है ये भाव वाचक संग्या होगे तो five हमने पड़े तो first हमारा क्या था जो सबसे पहले हमने पड़ा था वो था proper noun first proper noun second जो था वो है हमारा common noun second common noun third हमारा है collective noun समू वाचक संग्या फिर हमारा आता है material noun पधार्थ वाचक संग्या और last में fifth है abstract noun भाव वाचक संग्या कुछ वाक्य और पड़ेंगे जैसे इसमें हमने पड़ा ही देखो she lost her beauty ये हमारा abstract noun में आ रहा है beauty honesty is the best policy honesty हमारा abstract noun में है Ravi is very thin boy बहुत पतला वेक्ती है लड़का है तो ये उसकी अवस्ता होगी उसका गुण हो गया या उसकी अवस्ता होगी अवस्ता होगी what a beautiful flower कितना सुन्दर फूल है तो ऐसे शब्द जो आएंगे beautiful, thin, honesty, beauty, sad he is very sad today दुखी है आज वहाँ बहुत तो ये सब आता है abstract noun में